कहानी का आरंभ था एक छोटे से गाँव से, जहाँ एक आम लड़का नामक हर्ष रहता था। हर्ष का दिल बड़ा ही साफ था और उसकी आँखों में एक अद्भुत सपना छुपा हुआ था। एक दिन हर्ष ने एक पुराने पुस्तकालय में एक रहस्यमयी किताब ढूंढी। उसमें लिखा था कि एक विशेष तालाब के किनारे स्थित पेड़ के नीचे सपने पूरे होते हैं। हर्ष ने उस तालाब की खोज करना शुरू किया। तालाब के किनारे पहुंचकर हर्ष ने वह पेड़ ढूंढा जिसका उल्लेख किताब में था। अचानक वह पेड़ भीड़ कर एक चमत्कारी रूप में बदल गया और वहाँ से बोला, तुम्हारी इच्छाओं को पूरा करने का समय आ गया है, हर्ष। हर्ष की आँखों में चमक आ गई और वह अपने सपनों की पूर्ति के लिए मंजूरी माँगता है। तब से हर्ष की ज़िंदगी एक रंगीन और अद्भुत सफलता की ओर बढ़ने लगी। उसने गाँव वालों के लिए एक शिक्षा केंद्र खोला और छात्रों को मुफ्त शिक्षा प्रदान की। उसने गाँव को सजाया और उसमें नए उद्यमों का समर्थन किया। एक दिन हर्ष को एक रहस्यमयी व्यक्ति मिला जिसने कहा, तुम्हारी सफलता का राज तुम्हारी सकारात्मक सोच में छिपा है। हर्ष ने समझा कि सपने पूरे करने का असली राज उसकी आत्मविश्वास में छिपा हुआ है। धीरे धीरे हर्ष ने अपने गाँव को एक प्रेरणा स्रोत बना दिया। उसने नए प्रोजेक्ट के लिए युवा उद्यमियों को प्रेरित किया और उन्हें मार्गदर्शन किया। अब हर्ष गाँव का एक बड़ा समृद्धि और सशक्त समुदाय बन गया था। हर्ष ने समझा कि सपने सिर्फ देखने के लिए नहीं, उन्हें पूरा करने के लिए भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर हम अपने सपनों की पूर्ति के लिए मेहनत करें और अपने आत्मविश्वास में विश्वास रखें तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं।